Hello students, in this video I am going to revise you chapter number 10 measurement from your revision worksheet. तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 10। इसमें फर्स्ट है metric measure of length, mass and capacity. तो हम लेंथ को किसमें मेजर करेंगे, मास को किसमें मेजर करेंगे एंड कैपेसिटी को किसमें मेजर करेंगे, वो यहाँ पर दिया है। देखो यहाँ पर टेबल दिया है। सबसे पहले है लेंथ। तो लेंथ को हम किसमें मेजर करेंगे? लेंथ जो है इसका बेसिक यूनिट हो जाएगा मीटर। लेंथ को हम मीटर में मेजर करेंगे। ये जो बेसिक यूनिट है उसको अगर हम थाउजेंड टाइम ग्रेटर कर दे, ओके, थाउजेंड टाइम बड़ा कर दे इसको, तो क्या हो जाएगा? मीटर जो है ये हो जाएगा किलोमीटर। अगर मीटर को हम थाउजेंड टाइम छोटा कर दे या फिर इसको थाउजेंड से डिवाइड कर दे, ओके, थाउजेंड टाइम छोटा करना है तो क्या करेंगे? थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा मिलीमीटर। अगर हम इसको टेन टाइम्स छोटा करेंगे या फिर टेन से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा डेसीमीटर। अगर हंड्रेड टाइम्स छोटा करेंगे या फिर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो सेम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर। ओके, तो सेंटीमीटर है वो वन मीटर से हंड्रेड टाइम छोटा हो जाएगा। और अब देखो डेकामीटर क्या हो जाएगा? मीटर से टेन टाइम्स ग्रेटर हो जाएगा। अगर मीटर को टेन टाइम्स इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दे तो ये हो जाएगा डेकामीटर। अगर हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दे तो ये हो जाएगा हेक्टोमीटर। फिर लास्ट में देखो थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? किलोमीटर। तो ये हो गया लेंथ का। अब देखो मास में क्या होगा? मास का बेसिक यूनिट होगा ग्राम। मास को हम ग्राम में मेजर करेंगे। अगर जो ग्राम है इसका अगर हम थाउजेंड टाइम ग्रेटर कर दे या फिर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दे तो क्या हो जाएगा? वन थाउजेंड हो जाएगा। तो ये वन थाउजेंड हो जाएगा किलोग्राम। ओके, तो क्या हो जाएगा? जो किलोग्राम है वो वन ग्राम का थाउजेंड टाइम हो जाएगा। अगर हम थाउजेंड ग्राम मिक्स करें, ओके, कोई भी चीज थाउजेंड ग्राम इकट्ठा करें तो ये बन जाएगा वन किलोग्राम। ठीक है, अब देखो मिलीग्राम होगा यहाँ पर। वन ग्राम को अगर हम थाउजेंड पार्ट में डिवाइड कर दे या फिर थाउजेंड से डिवाइड कर दे तो ये हो जाएगा मिलीग्राम। अगर हंड्रेड से डिवाइड कर दे तो ये हो जाएगा सेंटीग्राम। अगर टेन से डिवाइड कर दे तो ये हो जाएगा डेसीग्राम। ठीक है, अगर टेन टाइम्स ग्रेटर कर दे तो ये हो जाएगा डेकाग्राम। अगर हंड्रेड टाइम्स इसको ग्रेटर कर दे ग्राम को तो ये हो जाएगा हेक्टोग्राम। तो ये हो गया मास का। अब देखो कैपेसिटी क्या हो जाएगा? कैपेसिटी का बेसिक यूनिट होगा लीटर। सबका बेसिक यूनिट ठीक से याद रखना है। लेंथ का है मीटर, मास का है ग्राम और कैपेसिटी का होगा लीटर।
और जो बेसिक यूनिट है उसमें उसको थाउजेंड टाइम ग्रेटर करे तो ये हो जाएगा किलो लीटर। अगर थाउजेंड टाइम लेस करे या फिर थाउजेंड से डिवाइड करे तो ये हो जाएगा मिलीलीटर। अगर हंड्रेड टाइम्स छोटा करे तो ये हो जाएगा सेंटीलीटर। अगर टेन टाइम्स छोटा करे तो ये हो जाएगा डेसीलीटर। अब इसमें टेन टाइम्स ग्रेटर करे, इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दे तो ये हो जाएगा डेका लीटर। अगर हंड्रेड टाइम्स ग्रेटर कर दे तो ये हो जाएगा हेक्टोलीटर। ठीक है, ये हो जाएगा कैपेसिटी। अब देखो यहाँ पर क्या दिया है, इसके नीचे दिया है शॉर्ट फॉर्म्स। तो जो यूनिट है मैट्रिक मेजर के, इसका शॉर्ट फॉर्म है यहाँ पर जो हेक्टो है, ओके, हेक्टोलीटर, हेक्टोग्राम या फिर हेक्टोमीटर, इसके लिए हम एच यूज करेंगे। अगर हेक्टोमीटर है तो ये हो जाएगा एच एम, हेक्टोग्राम है तो ये इसको कहेंगे एच जी, और हेक्टोलीटर के लिए इसको शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा एच एल। फिर है डेका, इसके लिए हम डी ए यूज करेंगे, ओके, डेका के लिए डी ए। अगर डेका मीटर है तो ये हो जाएगा D A M, okay, deca metre, और डेकाग्राम के लिए डी ए जी डेकाग्राम हो जाएगा, और ये हो जाएगा deca litre, okay, D A L. फिर उसके बाद है डेसी, डेसी के लिए क्या यूज करेंगे, डेसी के लिए सिर्फ डी यूज करेंगे और डेका के लिए डी ए यूज करना है, ओके। तो देखो डेसीमीटर क्या हो जाएगा डी एम, डेसीग्राम हो जाएगा डी जी और डेसीलीटर हो जाएगा डी एल। उसके बाद है सेंटी, सेंटी के लिए हम यूज करेंगे सी, तो सेंटीमीटर हो जाएगा, इसका शॉर्ट फॉर्म होगा सी एम, सेंटीग्राम के लिए हो जाएगा सी जी और सेंटीलीटर के लिए हो जाएगा इसका शॉर्ट फॉर्म सी एल। ओके, तो यह हो गया metric measure of length, mass and capacity. अब करते हैं इसका example. The length of my table is 2 metre 40 centimetre, what will be its length in centimetre. तो देखो यहाँ पर एक टेबल की लेंथ दी है 2 मीटर एंड 40 सेंटीमीटर। तो हमें क्या फाइंड करना है, हमें उसकी लेंथ सेंटीमीटर में चाहिए। तो क्या करेंगे, यहाँ पर जो मीटर और सेंटीमीटर है इन दोनों को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो देखो यहाँ पर 40 जो है ऑलरेडी सेंटीमीटर है, तो इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं होगी। आगे जो ये 2 मीटर है सिर्फ इसको ही सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो देखो 1 मीटर इज इक्वल टू कितना होगा, 1 मीटर इज इक्वल टू हो जाएगा 100 सेंटीमीटर। तो 2 मीटर इज इक्वल टू कितना होगा, ओके, 2 मल्टीप्लाई विथ 100 सेंटीमीटर हो जाएगा। ओके, 2 से मल्टीप्लाई करना होगा इसको।
एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, one metre is equal to hundred centimetre हो जाएगा। तो two metre is equal to क्या हो जाएगा? टू टाइम्स हंड्रेड सेंटीमीटर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड सेंटीमीटर। तो देखो ये जो टू मीटर है एंड फोर्टी सेंटीमीटर है, इसमें टू का कितना सेंटीमीटर होगा? टू हंड्रेड सेंटीमीटर प्लस है हमारे पास फोर्टी सेंटीमीटर, तो उसमें ऐड करेंगे प्लस फोर्टी, ये दोनों मिलकर हो जाएँगे सेंटीमीटर। देखो दोनों सेंटीमीटर है तो इसका यूनिट हो जाएगा सेंटीमीटर। तो इसका आंसर क्या होगा? 240 सेंटीमीटर। ये हो गया इसका फर्स्ट एग्जाम्पल। अब देखो सेकंड एग्जाम्पल में क्या करना है, change 12 gram 140 milligram into milligram. तो यहाँ पर जो 12 ग्राम है एंड 140 ग्राम है, इसको कन्वर्ट करना है मिलीग्राम में। तो क्या करेंगे, देखो जो मिलीग्राम है इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं होगी, ये ऑलरेडी मिलीग्राम में है। जो ग्राम है इसको ही हम मिलीग्राम में कन्वर्ट करेंगे। तो one gram is equal to कितना मिलीग्राम होगा? One gram is equal to thousand milligram होगा। तो हमारे पास कितने ग्राम है? ट्वेल्व ग्राम है। तो twelve gram is equal to twelve times thousand milligram होगा। इसको एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, one gram is equal to thousand milligram, तो twelve gram is equal to कितना हो जाएगा? ट्वेल्व टाइम्स थाउजेंड मिलीग्राम हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? Twelve thousand milligram. तो ये जो ट्वेल्व ग्राम है इसका मिलीग्राम कितना मिला? Twelve thousand milligram. हमारे पास कितना है मिलीग्राम? ट्वेल्व ग्राम है एंड वन हंड्रेड फोर्टी मिलीग्राम है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, twelve gram is equal to है twelve thousand milligram plus one hundred and forty milligram. तो इन दोनों को ऐड करेंगे, इसका जो आंसर होगा वो होगा मिलीग्राम में। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा twelve thousand one hundred and forty milligram. ये हो गया हमारा फाइनल आंसर इसका। अब करते हैं next, addition and subtraction involving unit of measurement. तो देखो यहाँ पर एडिशन और सब्ट्रैक्शन करना है। जब भी यहाँ पर हमें यूनिट ऑफ Measurement दिया है तो उसका एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे। देखो फर्स्ट मेथड दी है, उसका एग्जाम्पल देखो, find the sum of 38 kilometre, 43 metre and 25 kilometre and 3 metre है यहाँ पर। तो इसका हमें सम फाइंड करना है तो क्या करेंगे, सबसे पहले कितने यूनिट है यहाँ पर, किलोमीटर एंड मीटर है, तो ये जो यूनिट है इसकी कॉलम बनाएँगे किलोमीटर एंड मीटर। फर्स्ट हमें क्या दिया है, 38 किलोमीटर दिया है, तो किलोमीटर में हो जाएगा 38, और उसके साथ मीटर में हमें क्या दिया है, 43 मीटर, तो मीटर में हो जाएगा 043। देखो मीटर से किलोमीटर कि-, कितना हो जाएगा, थाउजेंड टाइम ग्रेटर होगा, तो यहाँ पर 3 डिजिट होंगे। ओके, थाउजेंड टाइम ग्रेटर है इसलिए 3 डिजिट होंगे, तो यहाँ पर होगा 043।
अब नेक्स्ट देखो कितना है 25 किलोमीटर एंड 3 मीटर है। तो किलोमीटर में हो जाएगा 25 एंड मीटर में क्या हो जाएगा? 3 मीटर है तो ये हो जाएगा 0 0 3 मीटर। अब इसका ऐड कर देंगे। थ्री प्लस थ्री हो जाएगा सिक्स, फोर प्लस ज़ीरो हो जाएगा four, zero zero plus zero zero, eight plus five thirteen thirteen का थ्री कैरी हो जाएगी यहाँ पर one, three plus one four four plus two six, यहाँ पर हो जाएगा सिक्स। ये जो सिक्सटी थ्री है, ये हो जाएगा किलोमीटर और ये फोर्टी सिक्स जो मिला है, ये हो जाएगा मीटर। तो हमारा आंसर होगा sixty three kilometre and forty six metre. तो ये हो गई इसकी फ़र्स्ट मेथड। अब करते हैं इसकी सेकंड मेथड। इसका एग्जांपल देखो, add eight kilogram three hundred eighty five gram to eighty five kilogram and three gram. इन दोनों को हमें ऐड करना है। तो सेकंड मेथड में हम कैसे करेंगे? देखो यहाँ पर सॉल्यूशन में दिया है, first change all the value to the lowest unit and then add. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो यूनिट है, ओके, लोवेस्ट यूनिट कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर किलोग्राम एंड ग्राम है, इसमें लोवेस्ट यूनिट हो जाएगा ग्राम। तो सबसे पहले इन दोनों को, okay, 85 K G and three gram and 8 K G and 385 gram, इसको हमें जो लोवेस्ट यूनिट है इसमें कन्वर्ट करना होगा। तो देखो यहाँ पर कन्वर्ट करते हैं, one K G is equal to कितना होगा, थाउजेंड ग्राम होगा। Eight K G is equal to कितना हो जाएगा, एट थाउजेंड ग्राम हो जाएगा। तो हमारे पास देखो यहाँ पर कितना है, eight K G and three hundred eighty five grams. तो eight K G is equal to कितना ग्राम हो जाएगा, एट थाउजेंड ग्राम प्लस हमारे पास है three hundred eighty five grams, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा three hundred eighty five grams. इन दोनों का एडिशन करेंगे तो हमें मिलेगा eight thousand three hundred eighty five grams. ये हो जाएगा इसका ग्राम, ओके, जो फर्स्ट दिया था हमें इसका ग्राम हो जाएगा eight thousand three hundred eighty five grams. अब सेकंड देखो क्या दिया है, eighty five K G and three grams. तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, eighty five K G is equal to हो जाएगा एटी फाइव थाउजेंड ग्राम हो जाएगा। देखो one K G is equal to thousand gram है, तो eighty five K G is equal to हो जाएगा eighty five multiply with thousand gram, तो ये हो जाएगा एटी फाइव थाउजेंड ग्राम। अब देखो यहाँ पर eighty five K G and three gram से यहाँ पर क्या हो जाएगा, एटी फाइव के जी का ग्राम हो जाएगा एटी फाइव थाउजेंड और प्लस हमारे पास है थ्री ग्राम, तो इसमें प्लस थ्री ग्राम करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा इसका eighty five thousand and three grams. ये हो गया इसका ग्राम, ओके, जो सेकंड हमें दिया है इसका ग्राम हो जाएगा eighty five thousand and three grams. अब क्या करना है, देखो दोनों के लोवेस्ट यूनिट में हमने कन्वर्ट कर दिया, अब हमें ऐड करना है। देखो यहाँ पर लिखा है Change all the value to the lowest unit and then add. अब हमें इसको ऐड करना है। तो देखो यहाँ पर पीछे इसको ऐड किया है। यहाँ पर फर्स्ट का कितना था 8385 प्लस क्या हो जाएगा 85,003। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 93,388 ग्राम्स। ओके, ये हो जाएगा ग्राम्स। अब हम वापस इसको कन्वर्ट करें किलोग्राम एंड ग्राम में तो हमें मिलेगा 93 किलोग्राम एंड 388 ग्राम्स। जो थाउजेंड है देखो 93,000, तो ये थाउजेंड होगा, इतना थाउजेंड ग्राम, तो क्या हो जाएगा इसको किलोग्राम कहेंगे तो 93 केजी हो जाएगा। और जो 388 ग्राम है ये 80, ये ग्राम का ग्राम ही रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका सेकंड मेथड। अब करते हैं सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक मेजर। हमें यहाँ पर सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे मैट्रिक मेजर का, तो देखो इसका example, subtract 456 metre 35 centimetre from 845 metre and 48 centimetre. हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर four, 456 metre and 35 centimetre को सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम 845 मीटर एंड 48 सेंटीमीटर से। तो हम सबसे पहले ये लिखेंगे और इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे ये जो दिया है इसको। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो यूनिट है इसकी कॉलम बनानी है मीटर और सेंटीमीटर। तो देखो यहाँ पर हमने कॉलम बनाई है मीटर एंड सेंटीमीटर। फिर हमें इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो सबसे पहले हम इसको लिखेंगे, यहाँ पर कितने मीटर है 845 मीटर, तो यहाँ पर हो जाएगा 845 मीटर और सेंटीमीटर कितना हो जाएगा 48 सेंटीमीटर। अब इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे 456 मीटर एंड 35 सेंटीमीटर। इसको अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, देखो 8 माइनस फाइव कितना हो जाएगा 3, 4 माइनस थ्री हो जाएगा 1, 5 माइनस सिक्स नहीं होगा तो क्या करेंगे हम यहाँ से बोरो लेंगे, यहाँ पर 8 का हो जाएगा, सॉरी यहाँ से बोरो लेंगे, यहाँ पर 4 का हो जाएगा 3, यहाँ पर 5 का हो जाएगा 15, 15 माइनस सिक्स कितना होगा 9, 3 माइनस फाइव नहीं होगा तो क्या करेंगे यहाँ से बोरो लेंगे, यहाँ पर हो जाएगा 7, यहाँ पर 3 का हो जाएगा 13, 13 माइनस फाइव कितना होगा 8 हो जाएगा, और लास्ट में है 7 माइनस फोर कितना हो जाएगा 3। तो यहाँ पर हमें मिलेगा 389, ये हो जाएगा मीटर, और ये जो है 13 ये हो जाएगा सेंटीमीटर।
देखो यहाँ पर टू डिजिट क्यों आएगा? यहाँ पर सेंटीमीटर जो है ओके, ये हंड्रेड टाइम्स छोटा हो जाएगा इससे। अगर हंड्रेड टाइम्स छोटा है और या यहाँ पर देखो सेंटीमीटर है, अगर इसको हंड्रेड टाइम्स आप ग्रेटर करो, इससे बड़ा करो तो आपको मीटर मिलेगा। तो हंड्रेड टाइम्स है, इसलिए यहाँ पर टू डिजिट आएगा। अगर थाउज़ेंड टाइम होता, देखो यहाँ पर मिलीमीटर होगा तो क्या करेंगे? इससे थाउज़ेंड टाइम ग्रेटर होगा मीटर तो यहाँ पर थ्री डिजिट होगा। यहाँ पर सेंटीमीटर है, इसलिए टू डिजिट होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा 389 मीटर एंड 13 सेंटीमीटर। तो ये हो गया इसका सब्ट्रैक्शन।